आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, प्रश्न हमें दे रखा है कि प्रोटीनों के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में, प्रोटीनों के प्रति प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में क्या होता है, अमीनो अम्ल एक निर्धारित क्रम में क्या होता है, जुड़े रहते हैं। अब अमीनो अम्ल के इस क्रम को क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन ऑप्शन दे रखे हैं हमें कि प्रोटीनों की प्राथमिक संरचना या प्रोटीनों की द्वितीयक संरचना या तृतीयक अथवा चतुष्क। तो देखो इसका हम लोग आंसर देखते हैं, उत्तर देखते हैं कि जो प्रोटीन होते हैं वो क्या करते हैं, प्रोटीन अम्लों, अमीनो अम्ल के, इसको हम लोग लिखते हैं कि प्रोटीन जो होते हैं वो क्या होते हैं कि अमीनो अम्ल के एक या एक से अधिक, एक या अधिक लंबी श्रृंखला होती है ना, एक या अधिक लंबी श्रृंखला से बने होते हैं, से बने होते हैं हमारे पास में। अब हमारे पास में देखो जो पेप्टाइड बंधन है हमारे पास में, बोला ना प्रत्येक पॉलीपेप्टाइडों में क्या होता है, तो ये जो पेप्टाइड बंधन है उसको हम लोग समझते हैं कुछ इस तरीके से। तो हम लोग लिखेंगे जो पेप्टाइड बंधन, तो पेप्टाइड बंधन के अंतर्गत क्या होता है कि जो पेप्टाइड बंध द्वारा एक साथ जुड़े अमीनो अम्ल के, देखो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं कि जो पेप्टाइड बंध है तो पेप्टाइड बंध द्वारा एक साथ जुड़े अमीनो अम्ल, एक साथ जुड़े जो हुए जो अमीनो अम्ल होते हैं, तो अमीनो अम्ल के जो रेखीय, अमीनो अम्ल के रेखीय श्रृंखला को, रेखीय, ये तो हमारे पास में क्या हो गया, देखो इधर, रेखीय श्रृंखला को प्रोटीनों की प्राथमिक संरचना कहते हैं, प्राथमिक संरचना कहते हैं। क्योंकि हमें ये क्या दे रहा है कि जो प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड है उसमें क्या अमीनो अम्ल क्या है, एक निर्धारित रूप में, तो एक अगर निर्धारित क्रम में ये जुड़े हुए हैं तो फिर ये क्या होगा, हमारे पास में एक प्राथमिक संरचना होगी। और अब हम लोग क्या डिफाइन करते हैं यहाँ पर, पेप्टाइड बंध को। जो पेप्टाइड बंधन होता है उसमें हम कहेंगे कि एक प्रोटीन में एक अमीनो अम्ल का, तो जो हमारे पास में एक प्रोटीन होता है उसके अंदर क्या होता है कि एक अमीनो अम्ल का NH2, एक अमीनो अम्ल का जो NH2 होता है वो क्या करता है, दूसरे अमीनो अम्ल के COH से लिखेंगे हम लोग, जो दूसरा अमीनो अम्ल है उसके COOH कार्बोक्सिलिक ग्रुप्स के समूह से क्या होता है, समूह कार्बोक्सिलिक समूह से क्या करता है, एक अमीनो अम्ल का NH2 होता है वो क्या करता है, दूसरे अमीनो अम्ल के जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है उसके साथ में क्या है, समूह से संघनन अभिक्रिया द्वारा, संघनन अभिक्रिया द्वारा जुड़कर द्वारा जुड़कर पेप्टाइड बंध लिखेंगे हम लोग इसको कुछ इस तरीके से, पेप्टाइड बंध, जिसको हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं यहाँ पे NHCO, इस तरीके से कुछ NHCO, तो ये इस तरीके से क्या होता है, जुड़ जाता है। NHCO बंध का क्या करते हैं, ये का निर्माण करते हैं। आ गई बात समझ में, ठीक है, का निर्माण करते हैं। तो पेप्टाइड बंधन के अंदर प्रत्येक एक अमीनो अम्ल होता है वो क्या कर हुआ होता है कि एक NH2 ग्रुप के साथ में क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है। तो फिर क्या होता है, एक NH2 ग्रुप दूसरे अमीनो अम्ल के COH से जुड़ता है और संघनन अभिक्रिया से NHCO का निर्माण कर लेता है। तो हमारा फर्स्ट जो ऑप्शन हो जाएगा प्राथमिक संरचना, इसका सही आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।